CSJMU Kanpur, Chhatrapati Shahu ji Maharaj university Kanpur, इसका एक मेन कैंपस जो है UIT Kanpur. तो UIT Kanpur में जो बीटेक में एडमिशन होते हैं उसके लिए अलग से काउंसलिंग होती है। पहले ये AKTU से काउंसलिंग कराते थे, लेकिन अभी जो है ये अपनी सेपरेट काउंसलिंग लेते हैं और इनका शेड्यूल भी आउट हो चुका है, रजिस्ट्रेशन भी स्टार्ट है। तो बहुत सारे बच्चे ऐसे कैंडिडेट हैं जो गवर्नमेंट कॉलेज में जाना चाहते हैं लेकिन एक ठीक ठाक अच्छी लोकेशन में लेना चाहते हैं, तो ये आपके लिए काफ़ी एक बेटर ऑप्शन हो सकता है लोकेशन वाइज। बहुत सारे आपके राजकीय कॉलेजेस हैं जो कि अलग अलग लोकेशन पे लोकेटेड हैं, तो बहुत सारे स्टूडेंट जो कंफर्टेबल नहीं होते हैं। अगर हम यूपी में कुछ मेजर लोकेशन की बात करें तो नोएडा, दिल्ली NCR के बाद आपको लखनऊ मिल जाता है, kanpur मिल जाता है, इलाहाबाद मिल जाता है। तो ये आपका यूनिवर्सिटी kanpur में है और अगर इसकी एग्जैक्ट लोकेशन की बात की जाए तो IIT Kanpur आपको 1 किलोमीटर पे मिल जाएगा। IIT Kanpur के बाद इसके जस्ट पीछे से आपको HBTU campus मिल जाता है। चंद्रशेखर आज़ाद यूनिवर्सिटी एक एग्रीकल्चर के लिए बहुत डिसेंट कॉलेज है, एग्रीकल्चर वाले बच्चों के लिए, इसी कैंपस के साथ में लोकेटेड है। एक स्टेट लेवल कॉलेज है AITH Kanpur का भी कैंपस ओवरऑल इस यूनिवर्सिटी से लगभग 1 किलोमीटर की डिस्टेंस पे लोकेटेड है। तो ओवरऑल एक कोर जो एजुकेशनल एरिया है kanpur का, वहाँ पे यूनिवर्सिटी लोकेटेड है। आज से जब ये कॉलेज शुरू हुआ होगा, स्टार्ट किया गया होगा, उस टाइम पे शायद ये यूनिवर्सिटी आउटर में रही होगी, लेकिन अभी तो एकदम चाहे वो मेट्रो की फैसिलिटी हो, एकदम यूनिवर्सिटी के मेन गेट पे आपका मेट्रो स्टेशन मिल जाता है। पास में आपको काकादेव जैसा एक एजुकेशनल हब मिल जाता है, जहाँ पे अगर आप कोई भी इंटर्नशिप या अलग से कुछ आप ट्रेनिंग लेना चाहते हो या किसी गवर्नमेंट जॉब के लिए साथ में तैयारी करना चाहते हो, तो ये सारे ऑप्शन आपको इसके पास में मिल जाएंगे। प्लेसमेंट वाइज डेफिनेटली बहुत अच्छा प्लेसमेंट तो आपको नहीं मिलेगा कि यहाँ पे आप कुछ एक्सपेक्टेशन लेके आ रहे हो कि 6 लाख, 7 लाख या 8 लाख की एवरेज पैकेज होगी। समथिंग आपको 4.5 लाख या 5 लाख के आसपास एवरेज पैकेज UIT Kanpur में देखने को मिला है। तो एक बार ब्रांचेज देखते हैं कौन कौन सी ब्रांचेज हैं और यहाँ पे लास्ट ईयर क्या कट ऑफ गई है और एडमिशन प्रोसेस के लिए क्या हमारी इंपॉर्टेंट। तो ये आपकी ब्रांच वाइज ब्रांचेज और फीस स्ट्रक्चर। यहाँ पे टोटल 6 ब्रांचेज हैं: chemical engineering, computer science, computer science AI, ठीक है, ECE, IT और मैकेनिकल। तो सॉफ्टवेयर में आपको 3 ब्रांचेज मिलेंगी, CSE, CSE AI और IT branch, ठीक है, जहाँ पे आपको फीस लग रही होगी 1,04,000 रुपये आपकी फीस लगेगी। अगर आप केमिकल और मैकेनिकल में या फिर ECE में एडमिशन लेते हो, किसी कोर ब्रांच में आप जाते हो, तो वहाँ पे आपकी लगभग 89,000 रुपीज़ फीस लगेगी। स्टेट का हो या अदर स्टेट का बच्चा, दोनों ही कैटेगरी के बच्चे अप्लाई कर सकते हैं, दोनों ही कैंडिडेट एलिजिबल है। ये आपका टोटल फीस स्ट्रक्चर और ब्रांचेज है। लास्ट ईयर की कट ऑफ देख लेते हैं, लास्ट ईयर क्या कट ऑफ तक एडमिशन हुआ है। तो यहाँ पर जो CSE का कट ऑफ है जनरल कैंडिडेट के लिए 1,27,000 पे क्लोज हुआ है CSE। OBC के लिए क्लोजिंग जो है 1,43,000 रैंक पे क्लोजिंग रही है। SC के लिए 3,47,000 पे कॉलेज क्लोज हुआ है और EWS वाले बच्चों के लिए 1,52,000 पे कॉलेज आपका क्लोज हुआ है कोर CSE में। CSE AI की बात करें तो CSE AI में जो क्लोजिंग है 1,47,000 पे क्लोजिंग है, 1,75,000 पे OBC वालों के लिए क्लोजिंग है। अगर SC के लिए 3,80,000 तक अलॉटमेंट है और EWS वाले बच्चों के लिए 1,65,000 तक ये कॉलेज आपको मिला हुआ है।
नेक्स्ट हमारा IT है, तो IT के लिए 1,67,000 रैंक तक IT का ब्रांच थोड़ा सा ज़्यादा रैंक तक बच्चों को मिला है, तो IT के लिए भी आप ट्राई कर सकते हो। 1,67,000 रैंक तक यहाँ पर आपको ब्रांच मिला हुआ है IT branch general वाले बच्चों के लिए। 1,92,000 रैंक तक बच्चों को मिला है, OBC में कैंडिडेट्स को 1,92,000 रैंक तक अलॉटमेंट मिली है। 4,45,000 रैंक तक SC वाले बच्चों को अलॉटमेंट मिली है और 1,73,000 रैंक तक EWS वाले बच्चों को यहाँ पे अलॉटमेंट मिली हुई है। इसके बाद केमिकल में आपको ज़्यादा रैंक पे एडमिशन मिल जाएगा, क्योंकि कुछ सीटें केमिकल में अगर वैकेंट रह जाती हैं तो उनमें आपको एडमिशन दे दिया जाता है। मैकेनिकल और EC, इसके बाद हमारा EC में 1,95,000 जनरल और 2,21,000 OBC, then आपका 5 लाख के अराउंड रैंक तक SC वाले बच्चों को और EWS के लिए 2,27,000 रैंक तक EWS वाले बच्चों को EC में अलॉटमेंट मिली है। तो लगभग अगर आपकी रैंक 2 से 2.5 लाख के आसपास है या 3 तक भी है, 3 से ज़्यादा भी है, तो भी आप इस काउंसलिंग में, इनकी काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हो। कॉलेज मिलने के आपको डेफिनेटली चांसेस रहेंगे। स्क्रीन पे आप इनका शेड्यूल देख सकते हो, क्या क्या इंपॉर्टेंट डेट्स हैं। 25 अप्रैल से 23 मई तक इनका राउंड 1 का रजिस्ट्रेशन है। टोटल 3 राउंड में काउंसलिंग होगी और जो बच्चे CSE या IT जैसी ब्रांच को टारगेट कर रहे हैं उन लोगों को राउंड 1 में ही अप्लाई करना है। अगर राउंड 2 या राउंड 3 का वेट करोगे तो डेफिनेटली CSIT में सीट आपको नहीं मिलने वाली है। यहाँ पे सीटें जरूर फिल हो जाएंगी, क्योंकि पिछली बार से ज़्यादा बच्चे अपीयर हो रहे हैं और बहुत सारे यूपी में एक मेजर ऑडियंस है और यूपी से बाहर के भी बच्चे यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, तो इसलिए आपको कंपटीशन थोड़ा सा ज़्यादा रहेगा पिछले कंपेरिजन। उसके बाद 25 मई को आपका राउंड 1 का रिजल्ट आएगा, राउंड 1 रिजल्ट अनाउंस होगा। Then आपका जो सेकेंड राउंड चलेगा वो 26 मई 7 जून तक चलने वाला है और इसका जो राउंड 2 का रिजल्ट आएगा 10 जून को रिजल्ट आएगा, फिर आपकी रिपोर्टिंग होगी। स्क्रीन पे आपके शेड्यूल दिया गया है। Then आपका राउंड 3 चलेगा 11 जून से लेकर के 27 जून तक। तो राउंड 3 जो है उसमें मेनली आपकी जो अदर कोर ब्रांचेज हैं, केमिकल जैसी ब्रांच में आपको ऑप्शन मिलेगा। ज़्यादातर सीट जो है वो राउंड 1 और राउंड 2 में फिल हो जाएंगी। तो ये आपकी इन्फॉर्मेशन है UIT Kanpur के बारे में। अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो जो कैंडिडेट इंटरेस्टेड हैं इस कॉलेज में भी अप्लाई कर सकते हैं। ऐसे और भी आपकी इंपॉर्टेंट जो अपडेट्स होंगी चैनल पर मिलेंगी। यूपी टेक काउंसलिंग भी आपके स्टार्ट होने वाली है। किसी अदर कॉलेज से रिलेटेड कोई भी आपकी इंक्वायरी है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं या फिर हमारे हेल्पलाइन नंबर पर बात कर सकते हैं। Thank you so much, keep watching, stay connected.